पूरा खीला हो गया हूँ और भाई चाबी भी खीली हो गई है अब बदने कारी स्टार्ट होगी नहीं होगी वाई इसके न सर में लगी हुई है कि आपका किया है। आपको क्या होगी वार खराब होगी होगी अभी टाइम देख रहे हो टाइम हो थीन बजने माई और अभी मेरे सेलरी अकाउट में आ चुकी है अरे देख रहे हो आपके भाई की पावर एक दीन आफिस नहीं गया पुरा अफिस लिग गया अलो फ्रेंट्स कैसे आप लोग आई होप आप सुब लोग अच्छे होंगे अब यार यहां पे क्या हो गया ओ भाई कुछ बस एक्सिलेंट वगर ओ भाई साव एक्सिलेंट हो रखा भाई लों डेकर लगी पड़ी है ओ भाई ओ एक मिट देख लेता हूँ लग गई है जाद इस बाई को एक सिर्फ डिजायर वाला ठोकर भाग गया और इसकी पूरी स्कूटी खतम हो गई है पीछे से और वो बंदा भाग गया भाग गया वह गाड़ी वाला गाड़ी देखी थी आपने कौन सी थी शिफ्ट डिजायर गाड़ी थी आग गया भाई तू ठीक लग रह पहले से मुझे बता तुरको फील आ रहा है पता है तुरको तु कहां पर है यार इसको मुझे लग रहा है इसके न सर पर लग गई है जिसकी वज़े से भाई को बिल्कुल भी सब्सक्राइब हैं है हैलमेट पूरा टूटा पड़ा है भाई कुछ नहीं पता ना आपको इसका तो फोन भी मुझे फोन के रहा है और कहां रहता है यार बारिश बहुत तेज हो रही है बहुत ही तेज वारिश हो रही है और इस बाई का कुछ से मुझे लग रहा है क्योंकि हमारी बात नहीं सुनगा बिल्गुल भी और सो नंबर में फोन नहीं मिल रहा है और बंदा और मुझे सब्सक्राइब यार मतलब किसी को ठोको और भाग जाओ यह रोका है यह रोका है इस तो एक बाद करके देखो बाई आया कुछ समझ में आया है है परिशान मतो घर पहुंच जाएगा तु घर का पता है ना तरको घर को तो पता होगा इसे लोग होते है गाड़ी ठोकते है भाग जाते है यह आख जाते है अब यह बंदना ना मेरी गाड़ी में बेठने को तयार है ना उन लोगों की बाई क्या सोच रहा है नहीं समझ मिब दो नहीं रहे नहीं हम लोग तो बोल रहे है तो हम आप जबरसी सोडी कर सकते साथ क्या गया रहा हुआ अरे भाई यार यह इसका इसको लेकर चलना चोकी तक सिर्भ अरे बहुत बढ़ी अलगा है यार यह दो सुन्हें आपका महेत भाई एक स्विफ्ट वाला ठोक के बाद गया इसको आजा भाई आजा वेड़ी स्कूटी में साभी एली पानी देगर हो पुतना बढ़ गया पानी बहुत जादा भरा हुआ है अब इसको इसको एड़ाइट कर दो अपने हिसाथ इसको चोकी तक उजार दो किसी भी पुलिस चोकी है ना जो हम भी तरी पीचे पीचे आरे घबराव में पीचे बंद कर ले भाई तू बेढ़ अंदर बेढ़ जा भाई पानी में गया तेरा फोन अपना मिलना पोन के चक अब अगराइट यहां इसका दिमाग वैसे काम निंद रहा भी लड़केगा वाई अगे बेट वेट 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 यार इसके ना जादा लगए है अब कर दो कि अच्छा प्रमें लगी है अजारो समझनी आए बात को गाई तो चोटी वे पोग ताने में और वाह जा अपने आप यहां वे कैमरे न आ जाएगी उसकी वाइड रंकी धी शुट डिजार थी ना तो थीक है पूंच तेरे पीछी आरे वैसे ही सारे लोग चल भाई छोड़ दी है अरे यह पुलिस चोगी रहे नीचे ही तो पुलिस चोगी है बच चोगी बचोड़ दे तेरा काम ख़तम थैंक यू भाई यार अच्छा सर किया किसी के काम आजाओ पर मैं बहुत जादा गीला हो गया हूं यार अंदर कैसे बेटूंगा यह तो सीडी पुरी खराब हो झाल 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 कि पूरा घिला हो गया हूं और भाई चापी भी घिली हो गई है अब बदा नहीं का निस्टार्ट होगी नहीं होगी स्टार्ट हो गई है बस यार वह बंदा पहुंच जाए आराम से बलत कोई भी पास के पुलिस टेशन ताकि वह सेफ लिए अपने घर पहुंच जाए यार यार बहुत गलत हुआ एक स्विफ डिजायर वाला उसको ठोक कर भाग गया और वह बंदा कम से कम यहां से बहुत द तक तक तो वह बंदा अपनी स्कूटी पर आज चुका था यार भी चला लिया करो यार मुझे संज में नियाता मैं सच बदा रहा हूं अगर उस गारी वाले का नंबर मुझे मिल जाता ना तो माई उसे कुट्टे की तरह मारता वैस्टों खेर मैं क्या बोली जार तो अभी पहले मैं चेक करता हूं और सीधा पुलिस चोगी पहुंसता हूं ताकि उस टंपू से भी उस भाई को भाहर निकलवा पाऊं अब बहुत तेज आ रही है बहुत तेज जो भी उस सिट वाले बंदे ने किया ना बहुत ही गलत किया यार अगर मालो गलती से उसकी गाड़ी लग भी गई थी तो उसे वहां रुकना चीए था और उस स्कूटी वाले की हेल्प करनी चीए थी जो कि उसने नहीं की यार आप इतने निर्दाई कैसे हो सकते हो उन जो बाइक वाले वहां पे खड़ेते ना उन भाई लोगों ने मुझे बताया कि भाई इसके टकर मारी उस गाड़ी वाले ने और ये कम से कम 40-50 फूट दूर जाके गिरा इसको अम लग उठा कर आये और यहां पे लाके बिठाया है और अब हम इससे पूछ ने कि भाई कहां से बता कि हुआ क्या भाई उस बंदे को कुछ पता ही नहीं वो बंदा इतना जादा होपल है सोचुका था ना कि हम जितना उससे पूछ रहे थे ना उतना ही जादा वो पजल हो रहा था अब हम ने सोचा कि भाई ऐसे तो इसका कुछ होने वाला नहीं है क्योंकि उसको यही न अब फोन नहीं मिला तो हमने डिसाइड कि भाई किसी भी टंपू वाले को रोकते हैं इसकी स्कूटी लोड करते हैं कि एक टंपू रोकते हैं और इसकी गारी टंपू में लोड करते हैं और इसकी गारी लोड करते हैं तो हमने यही किया, और टंपू में उसको लोड कराया, और साथ में उसको भी भीड़ाया, और जो वो भाईक वाले भाई लोग थे ना, उनको मैंने यही बोला कि इसको सिरफ पुलिस चोंकी तक छोड़ दो, बाकी काम पुलिस वाले अपने आप कर लेंगे, situation आप उसे बता देना कुछ भी दिक्कत लगते तो भाई मेरे पास video recording है तो आप tension मत लेना किसी भी चीज की और अगर मेरे जूरत लगती है तो मैं आपको number दे रहा हूँ आप मुझे call कर लेना तो उनसे सारी चीजे हो गई और मैंने भी डिसाइड के चलो यार मैं भी चोकी तक ही चला जाता हूँ बट जब तक मैं वहाँ पोचा ना तो वह लोग आदे ट्रैफिक के बीच में थे और मैं फ्लैवर के उपर आदा चड़ चुका था मुझे नीचे से जाने वाले है अब जब उपर चड़ा तो मैंने गाड़ी साइड में लगाई मैंने वहाँ पर बाइक वाला खड़ा था उसको बोला मैंने इशारा करा तो उस भाई ने मुझे इशारा करा भाई आप जाओ मैं हूं यहां पे हम लोग कर लेंगे वह दोनों तीनों स्कूटी वाला और वह कोचने से बहुत बेर पहले से खड़े थे वहां पर समझे आप बात को और उन्होंने उसको पानी पिलाया उसकी इतनी इतनी वह करी ना कि यार वह बस कैसे ठीक हो और जल्दी से अपने घर का एडरस वैडरस को बताए ताकि वह लोग उसकी हैल्प कर सके बाई वह बंदा कि उसके घर में कोन है कहां से आया है कहां जा रहा है लगी कैसे तो थोड़ा सा मैं भी डर गया था कि यार यह कुछ गलत ना हो जाए इस बंदे के साथ तो हमने फिर डिसाइड गया और उसको पुलिस चों की भेज दिया अब तो वह पहुंच भी गया होगा अब यार मैंन जाके फाइदा भी नहीं है क्योंकि यार अब ऐसा कुछ देखने के बाद है ना बिल्कुल भी मन नहीं आप कुछ करनेगा तो बस अब इस वीडियो को जादा नहीं किसते मैंने आपको सब कुछ बताई दिया है अब मिलेंगे आपसे नेक्स वीडियो में अब लाइक करना कमेंड करना वो आपके ओपर डिपेंड करता है बाकी अभी के लिए बाए अगर कभी ऐसा कुछ हो भी जाना गलती से तो प्लीज लोगों की हेल्प करना जैसे कि वो लोग महाँ पर खड़े होके कर रहे थे